Hey guys, welcome back to our YouTube channel the Info Ocean में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ये चित्र जो आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, उसे देखकर मन में बहुत सारे सवाल उत्पन्न होते हैं कि आखिर ये बालक कौन है जो इस प्रकार शिवलिंग से लिपट कर बैठा हुआ है। इस बालक के समीप यमराज क्यों खड़े हैं और ये चित्र किस घटना का वर्णन कर रहा है? तो आइए जानते हैं इस रहस्यमय चित्र के पीछे की संपूर्ण घटना। पौराणिक कथाओं के अनुसार ऋषि मृकंडु और उनकी पत्नी मरुदमती ने पुत्र प्राप्ति की इच्छा से कठोर तपस्या की। कठोर तप के बाद इनकी तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने इनको दर्शन दिए। वरदान स्वरूप इस दंपत्ति ने संतान की याचना की, जिस पर महादेव ने उनकी मनोकामना पूर्ति के लिए इनको दो विकल्प दिए, जिनमें से पहला विकल्प था अल्प आयु और बुद्धिमान पुत्र, जबकि दूसरा विकल्प था दीर्घायु परंतु मंदबुद्धि पुत्र। इस पर ऋषि मृकंडु ने भगवान शिव से कहा कि हे प्रभु, मुझे ऐसा पुत्र दीजिए जो भले ही अल्पायु हो परंतु स्वयं ही गुणों की खान के समान हो। इसके परिणाम स्वरूप ऋषि मृकंडु को अल्प आयु लेकिन बुद्धिमान पुत्र की प्राप्ति हुई। इस बालक का नाम मार्कंडेय रखा गया। वरदान के अनुसार इनका जीवन काल केवल 16 वर्ष का ही था। कुछ समय बाद जब मार्कंडेय को अपने जीवन के सत्य के बारे में पता चला तो वे भगवान शिव की पूजा करने लगे। उन्होंने अपना सारा ध्यान शिव भक्ति पर केंद्रित कर दिया। कुछ समय बाद जब मार्कंडेय 16 वर्ष के हो गए तो यमराज उनके प्राण हरने के लिए पहुंच गए, जिस पर बालक मार्कंडेय वहां से भागकर काशी पहुंच गए। यमराज भी उनके पीछे पीछे ही काशी पहुंच गए, जिस पर मार्कंडेय काशी से कुछ दूरी पर स्थित कैथी नामक गांव में एक शिव मंदिर के पास जा पहुंचे। शिव मंदिर में जाकर मार्कंडेय शिवलिंग से लिपट कर बैठ गए और भगवान शिव का आह्वान करने लगे। मार्कंडेय की करुण पुकार सुनकर देवों के देव महादेव वहां तुरंत ही प्रकट हुए। शिवजी का मार्कंडेय की मदद करने को तुरंत पहुंचने का एक मुख्य कारण मार्कंडेय द्वारा किया गया महामृत्युंजय मंत्र का जप था। शिव भक्ति में लीन होने के कारण उनको सप्तऋषि की सहायता से महामृत्युंजय मंत्र की दीक्षा मिली थी। इस मंत्र के प्रभाव के कारण ही शिवजी को मार्कंडेय के प्राण बचाने आना पड़ा। मार्कंडेय की भक्ति से प्रसन्न होकर शिवजी ने तुरंत ही यमराज के वार को बेअसर कर दिया। मार्कंडेय की श्रद्धा और आस्था को देखकर भगवान शंकर ने उन्हें अनेक कल्पों तक जीवित रहने का वरदान दिया। शिवजी से अमरत्व का वरदान पाकर मार्कंडेय वापस ही अपने माता-पिता के पास आ पहुंचे। आगे चलकर उनकी बुद्धिमत्ता के कारण वे महर्षि मार्कंडेय के नाम से प्रसिद्ध हुए।
माता पिता के साथ कुछ समय बिताने के बाद महर्षि मार्कंडेय पृथ्वी पर विचरने लगे। उन्होंने लोगों तक प्रभु की महिमा पहुंचाई और उन्होंने ही मार्कंडेय पुराण की रचना की। आज के इस वीडियो में हमने ऋषि मार्कंडेय से जुड़ी एक अद्भुत कथा सुनाई। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग और knowledgeable वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल The Info Ocean को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।